अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपसे Nalli Nihari का पाउडर घर पे कैसे बनाते हैं वो शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए हम रेसिपी को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने फ्लेम पे पैन रख लिया है। अब मैंने यहाँ पे साबुत लाल मिर्च डाली है। मैंने 20 से 25 साबुत लाल मिर्च लिए हैं और मैंने यहाँ पे तेज पत्ता लिया है। मैंने चार तेज पत्ते लिए हैं। अब हम इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। अब इसको मैंने रोस्ट करते हुए सात से आठ मिनट हो चुके हैं, तो ये अब अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब हम इसको निकाल लेंगे। फिर से मैंने फ्लेम पे पैन रख लिया है। अब मैं इसमें साबुत काली मिर्च ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून। अब मैं इसमें हरी इलायची ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून। अब मैं सौंफ ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून। अब हम इसमें स्टार अनीज ऐड करेंगे। मैंने दो स्टार अनीज लिए हैं। अब हम इसमें जाफल ऐड करेंगे। मैंने एक जाफल लिया है। अब हम इसमें दालचीनी ऐड करेंगे। मैंने दो पीसेस लिए हैं। इन सारे मसालों को अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। जब तक इन मसालों की अच्छी से खुशबू नहीं आ जाती तब तक हम इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। अब मैं इसको दस मिनट तक मैंने अच्छे से इसको रोस्ट कर लिया है। अब इसकी अच्छे से खुशबू आने लगी है। अब हम इसको निकाल लेंगे। फिर से मैंने फ्लेम पे पैन रख लिया है। अब हम इसमें लौंग पेपर ऐड करेंगे। मैंने फोर पीसेस लिए हैं। इसको पीपली भी कहते हैं। ये आपको ऑनलाइन आसानी से मिल जाएगा। अब हम इसमें जावित्री ऐड करेंगे। मैंने जावित्री के तीन पीसेस ले लिए हैं। इसको मैंने तोड़ लिया है। अब हम इसमें ज़ीरा ऐड करेंगे। मैं थ्री टेबल स्पून ज़ीरा ऐड कर रही हूँ। अब मैं इसमें साबुत धनिया ऐड कर रही हूँ। मैंने चार टेबल स्पून लिए हैं। अब सारे मसालों को हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। जब तक कि अच्छे से रोस्ट नहीं हो जाते तब तक हम इसको अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। मैंने पाँच मिनट तक इसको अच्छे से रोस्ट कर लिया है। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। अब हम इसको निकाल लेंगे। अब हम सारे मसालों को ठंडे के लिए छोड़ देंगे। जब तक मसाले अच्छे से ठंडे नहीं हो जाते तब तक हम इसको रख देंगे। अब मसाले अच्छे से ठंडे हो चुके हैं तो मैंने यहाँ पे जार ले लिया है। अब हम इसमें डाल के इसको फाइन पाउडर कर लेंगे।
अब हम सबको इसको तोड़ के डालेंगे छोटे छोटे पीसेस करके, तेजपत्ता और साबुत लाल मिर्च को, क्योंकि अच्छे से फाइन पाउडर हो सके। मैंने सिर्फ़ हाफ़ इसमें डाला है, बाद में हम इसको हाफ़ डाल के फाइन पाउडर कर लेंगे। अब हम इसमें जिंजर पाउडर ऐड करेंगे। मैंने तीन टेबलस्पून जिंजर पाउडर लिया है, अब हम हाफ़ डालेंगे, बाद में हम हाफ़ डालेंगे। अब हम इसका फाइन पाउडर बना लेंगे। अब देख सकते हैं कि मैंने इसका फाइन पाउडर बना लिया है। अब हम इसको निकाल लेंगे। मैंने एक बाउल ले लिया है। अब हम बचे हुए मसालों को भी अच्छे से पीस लेंगे। यहाँ पर मैंने बचा हुआ जिंजर पाउडर ऐड किया है। अब हम इसका अच्छे से फाइन पाउडर बना लेंगे। अब हमारा Nalli Nihari का पाउडर रेडी हो चुका है। आप घर पे ज़रूर बनाइएगा। आप घर पे इसको आसानी से बना सकते हैं, बाज़ार में लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल बटन को ज़रूर दबाइएगा, क्योंकि मेरी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आपको आसानी से मिल सके। मेरा वीडियो देखने का।